नमस्कार, स्वागत है आप सभी का यूपी anm 9212 भर्ती में सिलेक्टेड अभ्यर्थी की ज्वाइनिंग बहुत जल्द होने वाली है। आज बहुत बड़ी खुशखबरी निकलकर सामने आ रही है। जैसा कि आप सभी को पता होगा कि यूपी anm 9212 पदों में भर्ती में प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरी करने का निर्देश भी जारी हो चुका है। यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में आज आयोग ने फाइल को परिवार कल्याण में भेज दिया है। अब परिवार कल्याण विभाग जल्द से जल्द यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में 8831 पदों की नियुक्ति जल्द से जल्द करेगा। नमस्कार दोस्तों, Sarkari RNA YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज का यह वीडियो आप लोगों के लिए बेहद खास होने वाला है। तो दोस्तों, देर किस बात की, अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिए और वीडियो को पूरा देखिए, तभी आपको संपूर्ण जानकारी मिल पाएगी। यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में लगातार देरी हो रही थी। अभ्यर्थियों के मन में बार बार ये सवाल उठ रहा था कि यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में 8831 पदों की नियुक्ति कब तक होगी और कब तक नियुक्ति पत्र जारी किया जाएगा। आज आपके सभी सवालों के जवाब इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाले हैं। जैसा आपको पता होगा कि आयोग ने 6 अगस्त से आज तक फाइल अपने पास रखी थी, इसलिए यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में लगातार देरी की जा रही थी। लेकिन शासन की ओर से निर्देश जारी होने के बाद यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में आज आयोग ने फाइल को पर-, परिवार कल्याण में भेज दिया है। अब अनुमान लगाया जा रहा है कि परिवार कल्याण विभाग के द्वारा 2 से 3 दिन के अंदर यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में चयनित अभ्यर्थियों की 8831 पदों की नियुक्ति जल्द से जल्द की जा सकती है। कुछ अभ्यर्थी ऐसे हैं जिनके रिजल्ट में प्रोविजनल लिखा है और वो ज्वाइनिंग के लिए लगातार चिंतित हो रहे हैं और लगातार कमेंट कर रहे हैं। तो ऐसे अभ्यर्थियों को हम बताना चाहते हैं कि आपका रिजल्ट प्रोविजनल है या बिना प्रोविजनल, तो आप दोनों की ज्वाइनिंग एक साथ होगी। आयोग से मिली जानकारी के मुताबिक यूपी anm 9212 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया उत्तर प्रदेश सरकार की 100 दिन भर्ती प्रक्रिया में से एक है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक यूपी स्वास्थ्य विभाग और यूपी anm 9212 भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग 2 से 3 दिन के अंदर कराने के संबंध में सभी जिलों के सीएमओ को निर्देशित कर दिया है। anm के खाली पड़े पदों का ब्यौरा भी मांगा गया है। सभी जिलों के सीएमओ 1 से 2 दिन के अंदर यूपी स्वास्थ्य विभाग को anm के खाली पड़े पदों की रिपोर्ट सौंप देंगे। उम्मीद की जा रही है कि यूपी anm 9212 भर्ती प्रक्रिया में 2 से 3 दिन के अंदर ज्वाइनिंग हो सकती है। जैसे यूपी anm 9212 भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग हो गई तो आयोग की तरफ से एक नोटिस जारी कर अभ्यर्थी को सूचित किया जाएगा। यह notice U P triple S C dot G O V dot in पर जारी की जाएगी। आयोग यूपी anm 9212 भर्ती में ज्वाइनिंग प्रक्रिया के संबंध में सबसे पहले अपनी वेबसाइट के माध्यम से अभ्यर्थियों को सूचित करेगा। फिर आयोग अभ्यर्थी को मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी पर मैसेज के माध्यम से सूचना देगा। उसके बाद अंतिम चरण में आयोग चयनित अभ्यर्थियों के पास लेटर डाक के माध्यम से भेजकर ज्वाइनिंग प्रक्रिया के संबंध में सूचना देगा। अगर किसी भी अभ्यर्थी का मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी बंद है तो उसको चालू रखें, क्योंकि आयोग इसी के माध्यम से सूचना देगा। ज्वाइनिंग प्रक्रिया प्रोविजनल और बिना प्रोविजनल वाले दोनों अभ्यर्थी की एक साथ होगी। सबसे पहले यूआर कैटेगरी में जितने पद हैं, उसके बाद यूआर कैटेगरी के सफल अभ्यर्थियों का चयन होगा। उसके बाद एससी, एसटी, ओबीसी एवं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के अभ्यर्थियों का चयन किया जाएगा। आइए अब जानते हैं यूपी anm 8831 पदों में होने वाली भर्ती प्रक्रिया में अगर अभ्यर्थी अपने मनपसंद जिले की में तैनाती करना चाहते हैं तो क्या-क्या करना होगा। जैसा कि आप सभी अभ्यर्थियों को मालूम होगा कि यूपी anm 9212 भर्ती प्रक्रिया में ज्वाइनिंग होने के बाद सभी anm अभ्यर्थियों के मन में ये सवाल उठ रहा होगा कि हमें मनपसंद जिले में तैनाती मिलेगी या नहीं। तो हम आपको बता दें, ज्वाइनिंग के शुरुआत के छः महीने के अंदर आपको अपने मनपसंद जिले में तैनाती नहीं मिलेगी। जैसे ही आपका कार्यकाल छः महीने पूरा होगा, फिर आपको पोस्टिंग आपके मनपसंद जिले में की जा सकती है, क्योंकि ज्वाइनिंग नियमानुसार आयोग द्वारा दी जाने वाली ज्वाइनिंग में कम से कम छः महीने कार्य करना पड़ता है। जैसे ही आपका कार्यकाल छः महीने पूरा हो जाएगा तो आपको यूपी स्वास्थ्य विभाग एवं सीएमओ को एक एप्लीकेशन देना होगा। उस एप्लीकेशन में आपको कुछ जानकारी देनी होगी कि आपकी ज्वाइनिंग जिस ज़िले में है, आप उस ज़िले में कार्य क्यों नहीं करना चाहते, आपको कार्य के दौरान कौन-कौन सी समस्याएं उत्पन्न हो। इन सभी बातों का जिक्र करते हुए आपको एक एप्लीकेशन के माध्यम से स्वास्थ्य विभाग को लेटर लिखना होगा। जैसे ही आपका एप्लीकेशन स्वास्थ्य विभाग के पास जाएगा तो आपकी ज्वाइनिंग पंद्रह दिन के अंदर आपके मन मुताबिक ज़िले में की जा सकती है।